नमस्कार दोस्तों, food inflation the dark cloud. Recently एक आर्टिकल आया था, उसके ऊपर ही मैं ये बेसिकली वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। यहाँ पे भी Food Inflation की बात की गई है। यहाँ पे भी का मतलब क्या है, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसका थंबनेल ये है, causes and impacts of food inflation. इस कॉजेस एंड इम्पैक्ट्स में जो डिमांड साइड रीजन थे Food Inflation के बढ़ने थे, बढ़ने के, और जो सप्लाई साइड फैक्टर्स थे Food Inflation के बढ़ने के, ये दोनों मैंने आपके साथ बहुत अच्छे से डिस्कस किए हैं। ये डिमांड साइड फैक्टर्स और ये supply side factors food inflation में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये वाली वीडियो भी देख लीजिए कि आपको काफी काम आएगी। अब यहाँ पे दुनिया भर में, केवल इंडियन मार्केट में नहीं, पूरी दुनिया में Food Inflation आया। पूरी दुनिया में जो फूड प्रोडक्ट्स के दाम है वो बढ़े हैं, खासकर कोरोना के पैंडेमिक के आने के बाद। तो उसके हम लोग कुछ स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स और इंस्टेंसेस देखेंगे of price change in farm commodities. फिर ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जो वर्ल्ड फूड प्राइस इंडेक्स आया है, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे। इंटरनेशनल एग्रीकल्चर कमोडिटी प्राइसेस के दाम ऊपर क्यों जा रहे हैं, जा रहे हैं, इनके रीजंस को समझेंगे। और Food Inflation को किस प्रकार से कंट्रोल किया जा सकता है, इसको समझेंगे। ये सारी चीजें आज हमको इस आर्टिकल में बात करनी है। न्यूज में क्यों है, कंटेक्स्ट देख लेते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 4 दिसंबर को अपनी जीडीपी की जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है उसको थोड़ा कम कर दिया। पहले ऐसा बोला गया कि जो इकोनॉमी है वो साढ़े नौ परसेंट से नीचे जाएगी 2020 से लेकर 2021 की। फाइनेंशियली आपको पता है ना, अप्रैल, 1 अप्रैल से 31 मार्च, तो 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 तक इंडिया की इकोनॉमी लगभग साढ़े नौ परसेंट नीचे जाएगी, ऐसा पहले बोला था आरबीआई ने। बाद में आरबीआई ने 4 दिसंबर को बोला कि नहीं भाई साढ़े सात परसेंट नीचे जाएगी। और अभी पिछले ही हफ्ते थर्सडे को नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस ने ये पैक किया, ये बताया कि भाई जो हमारी जीडीपी है ना वो करंट फिस्कल यानी कि 2020-21 में 7.7% नीचे जाएगी। नीचे जाने की बात कर रहा हूं, यहां ग्रोथ की बात नहीं हो रही है। और जो हम लोग सब्सिडी देते हैं प्रोडक्ट के ऊपर, अगर आप उसको हटा दो और सब्सिडी हम लोग ना दें और जो टैक्सेस सरकार देती है अगर वो ना दे, तो केवल 7.2% नीचे जाएगी इकोनॉमी। तो अब एनएसओ ये बोल रही है कि 7.7% इकोनॉमी नीचे जाएगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये बोल रही है कि 7.5% इकोनॉमी नीचे जाएगी। और यहां पे इकोनॉमी ज्यादा नीचे नहीं जाएगी, ठीक है, मतलब अभी 7.5% और 7.7% भी इकोनॉमी का घटना एक बड़ा फिगर है, लेकिन पहले तो प्रोजेक्शन साढ़े नौ परसेंट और दस परसेंट का आ रहा था, अभी साढ़े नौ परसेंट के हिसाब से तो साढ़े सात परसेंट कमी है। समझ गए ना आप बात को। फिर इकोनॉमी जितना नीचे जाने का एक्सपेक्ट किया जा रहा था उतना नीचे नहीं जाएगी, इसके लिए कुछ और फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, जैसे कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स और गूगल मोबिलिटी इंडेक्स, या फिर गूगल मोबिलिटी रिपोर्ट बोल लीजिए। जो गूगल मोबिलिटी इंडेक्स रिपोर्ट है या फिर जो परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स है, इनके ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक टर्म है जो कि अक्सर के न्यूज में आता रहता है, तो मैं आपको समझाऊंगा। और गूगल मोबिलिटी इंडेक्स से रिलेटेड भी सवाल बन सकता है, यूपीएससी में कुछ भी पूछ सकता है। तो दोनों चीजें बहुत न्यूज में रही है, इनको मैं अलग से ही वीडियो में डिस्कस करूंगा, कल या परसों तक आपको वीडियोस मिल जाएंगी। साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी और फ्यूल का कंजम्पशन इंडिया में बढ़ रहा है। Goods and services tax collection India में पिछले दो तीन महीने से लगातार इंक्रीज होता नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं शुरुआत में कोविड 19 के चलते जितना स्ट्रिक्ट इंपैक्ट हुआ था इंडिया की इकोनॉमी में, बाद में जो एक्सटेंट है निगेटिव ग्रोथ का वो थोड़ा कम हो गया। तो पहले जितना डर था कि इकोनॉमी नीचे जाएगी साढ़े नौ परसेंट, दस परसेंट, अब कहा जा रहा है कि शायद साढ़े सात परसेंट नीचे जाए। तो एक अच्छी बात है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। फिर कंपैरिजन में आगे चलते हैं। ये जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के एडवांस एस्टिमेट्स आए, एडवांस ही होंगे भाई, अभी 2020-21 का प्रेडिक्शन किया जा रहा है। ये 2020-21 फाइनेंशियल ईयर 31 मार्च 2021 यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2021 को खत्म होगा। तो जो चीज फ्यूचर में खत्म होने वाली है उसका तो आप एडवांस ही एस्टिमेट करोगे ना। तो ऐसा बोला जा रहा है कि जो सेकंड हाफ है इस ईयर का, सेकंड हाफ मतलब थर्ड और फोर्थ क्वार्टर, तो थर्ड और फोर्थ क्वार्टर हो जाएगा second half of this financial year. Third quarter में क्या आएगा? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। फोर्थ क्वार्टर में क्या आएगा? जनवरी, फरवरी, मार्च। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। ऐसा बोला जा रहा है कि ईयर ऑन ईयर 0.3% की ग्रोथ आएगी, यानी अक्टूबर 2019 से लेके मार्च 2020 तक में जितनी ग्रोथ हुई थी उससे 0.3% ज्यादा हो ग्रोथ होगी किसकी? अक्टूबर 2020 से लेके मार्च 2021 तक। ऐसा एस्टिमेट किया गया एनएसओ के फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट्स में। ठीक है, ओवरऑल पहला जो हमारा हाफ था यानी कि फर्स्ट क्वार्टर और सेकंड क्वार्टर, फर्स्ट क्वार्टर में अप्रैल, मई, जून आएगा, सेकंड क्वार्टर में जुलाई, अगस्त, सितंबर आएगा। तो अप्रैल से सितंबर का जो पहला आधा है इस फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का, इसमें हमारी इकोनॉमी 15% नीचे गई है, माइनस फोर्टीन पॉइंट नौ परसेंट है। तो फर्स्ट हाफ में, फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर में माइनस फोर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट नीचे गई है इकोनॉमी, और सेकंड और फोर्थ क्वार्टर मिला के ऐसा बोला जा रहा है कि पॉइंट थ्री परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो कहीं ना कहीं एक ऑप्टिमिज्म है इकोनॉमी को लेकर, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन ये ऑप्टिमिज्म खतरे में पड़ जाता है जब आप एक नंबर को देखते हो, और वो नंबर है Food Inflation. Food Inflation एक बहुत मेजर फैक्टर है, और वो मेजर फैक्टर क्यों है वो आपको ये वीडियो बताएगी। इस वीडियो को जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा Food Inflation मेजर फैक्टर क्यों है। ठीक है भाई, अब Food Inflation के होने की वजह से आरबीआई अपने मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंड में डिलेमा में आ गया। आरबीआई ना ज्यादा रेट को कट कर सकता है और ना ही अपनी अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस को मेंटेन कर सकता है। ये मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस क्या होता है। कहने का मतलब यह है कि सरकार अपने रेपो रेट को कम रखे, यानी वो रेट जिसके बेसिस पे आरबीआई शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को पैसा देती है। शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स मतलब पीएनबी, एसबीआई जैसी बैंक को, एचएसबीसी जैसी बैंक को, ये बैंक के आगे पैसा घुमाती है। तो अगर आरबीआई से पैसा कम इंटरेस्ट रेट पे इन बैंकों के पास जाता है तो ये बैंक के आगे कस्टमर्स को कम इंटरेस्ट रेट पे पैसा देती है, लोगों के पास कम इंटरेस्ट रेट पे पैसा पहुंचता है तो लोग ज्यादा पैसा लोन पे उठाते हैं, ज्यादा खर्च करते हैं, ज्यादा खर्च करते हैं तो इकोनॉमी में जो पैसा है वो बढ़ता है। आप कह सकते हो टेक्निकल टर्म्स में लिक्विडिटी बढ़ती है, और लिक्विडिटी बढ़ने की वजह से डिमांड बढ़ती है, डिमांड बढ़ने की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ता है।
बट इन्फ्लेशन तो अभी बढ़ा हुआ है, Food Inflation तो अभी बढ़ा हुआ है, क्यों बढ़ा हुआ है उसके भी रीजंस देखते हैं। तो जब Food Inflation इतना ज्यादा बढ़ रखा है तो इंटरेस्ट रेट को काटना और अभी जो ऑलरेडी इंटरेस्ट रेट कम हो रखे हैं उनको मेंटेन करना मुश्किल हो गया। जब भी इन्फ्लेशन बढ़ता है इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाए जाते हैं ताकि पैसा इकोनॉमी में कम कर जाए और इन्फ्लेशन कम हो जाए। लेकिन पैसा इकोनॉमी में भी कम करना नहीं है, क्योंकि लॉकडाउन से अभी हम लोग उभर ही रहे हैं, इकोनॉमी पूरी तेजी से आगे जा नहीं रही है। तो यहाँ पे आरबीआई डिलेमा में फंस गया है, सरकार डिलेमा में फंस गई है। और कहीं ना कहीं Food Inflation कितना ट्रिकी है ये इस बात से पता चलता है कि food and agriculture organisation, United Nations का जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी लेटेस्ट फूड प्राइस इंडेक्स आया दिसंबर में। ये फूड प्राइस इंडेक्स क्या बोलता है कि भाई अगर इंटरनेशनल फूड प्राइसेस का इंडेक्स 2014-16 के टाइम पीरियड में 100 था, 100 को बेस मान लो, यानी कि जिन चीजों का दाम 2014-16 के टाइम पीरियड में 100 रुपए था जिस खाने का दाम, वो दिसंबर 2020 में 107 रुपए हो चुका है, 107.5 रुपए हो चुका है। नवंबर 2014 के बाद अभी तक सबसे ज्यादा महंगाई देखी गई है फूड प्राइस इंडेक्स के हिसाब से, ठीक है ना भाई। तो भाई 107.5 यानी 2014-16 में जो दाम थे खाने के, उनके हिसाब से कंपेयर करिए तो दाम सात रुपए पचास पैसे बढ़ गए, सात दशमलव पांच परसेंट बढ़ गए। इससे पहले सबसे ज्यादा दाम कब थे? नवंबर 2014 में थे। ओके भाई, नवंबर 2014-16 के हिसाब से अगर आप इसको कंपेयर करो, हालांकि फूड प्राइस इंडेक्स सबसे ज्यादा महंगा हो गया था 2011 में, 2011 में, ठीक है ना भाई। पिछले छह सालों में देखा जाए तो भाई पिछले छह सालों में नवंबर 2014 से लेकर अब तक की बात की जाए तो नवंबर 2014 से लेकर अब तक, लास्ट टाइम नवंबर 2014 में अभी करंट लेवल के ऊपर था Food Inflation. अभी के लिए नवंबर 2014 के बाद सबसे ज्यादा जो Food Inflation आया है वो आया है दिसंबर 2020 में। तो नवंबर 2014 से लेकर दिसंबर 2020 तक में सबसे ज्यादा जो Food Inflation है वो दिसंबर 20 का है। ओके, आगे बात की जाए, खास बात दोस्तों ये है कि मई 2020 से ये जो फूड प्राइस इंडेक्स है वो बहुत तेजी से बढ़ना शुरू किया है, ठीक है। From falling to a four year low of 91 points. आप सोचिए 2014-16 का जो बेस प्राइस था वो था 100, यानी कि एक फूड प्रोडक्ट का दाम अगर 100 रुपए था तो मई 2020 में पहुंच गया 91 पॉइंट्स, यानी 91 रुपीस। लेकिन दिसंबर 2020 में पहुंच गया 107.5 रुपए। तो जो पैसा सामान 2014-16 में, जो खाना 2014-16 में 100 रुपए का बिक रहा था वो मई 2020 में इक्यानवे रुपए का बिकने लगा और दिसंबर 2020 में एक सौ सात दशमलव पांच रुपए का बिकने लगा। तो अगर आप मई 2020 को दिसंबर 2020 से कंपेयर करो तो दाम इक्यानवे रुपए से बढ़ के एक सौ सात पॉइंट पांच रुपए पे पहुंच गए हैं। बहुत भयंकर इंक्रीज है ये, छोटा मोटा इंक्रीज नहीं है। और ये इंक्रीज ग्लोबल प्राइसेस में देखने को मिल रहा है। ऑब्वियस सी बात है, जो फूड प्राइस इंडेक्स है किसी एक कंट्री के नहीं, पूरी दुनिया की बात हो रही है। तो यहां पे अगर आप बात करो वीट की, कॉर्न की, सोयाबीन की प्राइसेस की, तो Chicago board of trade exchange में जो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट बिक रहे हैं वीट के, कॉर्न के, सोयाबीन के, ये बिक रहे हैं छह दशमलव चार दो डॉलर, चार दशमलव नौ चार डॉलर, तेरह दशमलव पांच पांच डॉलर विद रिस्पेक्ट टू पांच पॉइंट पांच, तीन पॉइंट आठ चार, नौ पॉइंट चार। यानी पिछले साल जो वीट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट थे वो पर बुशल 5.5 डॉलर के मिल रहे हैं, इस साल हो गए हैं वो 6.42 डॉलर के। पिछले साल कॉर्न के जो पर बुशल दाम थे वो थे 3.84 डॉलर, इस बार हो गए 4.94 डॉलर। और पिछले साल सोयाबीन पर बुशल के जो दाम थे वो थे 9.44 डॉलर, इस बार हो गए 13.55 डॉलर। तो भाई अच्छा खासा इंक्रीज यहाँ पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में देखने को मिला। आप बोलोगे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ये होता है कि मान लीजिए आप गेहूं के व्यापारी हो, ओके, और मैं कोई रेस्टोरेंट चलाता हूं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे आने वाले समय में हो सकता है कि मक्का के दाम बढ़ जाएं, कॉर्न के दाम बढ़ जाएं, तो मैं आपसे क्या बोलूंगा कि भाई अभी से छह महीने बाद के लिए हम लोग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं और अभी से छह महीने बाद पे इस पर्टिकुलर दाम पे मैं आपसे एक हजार किलो मक्का खरीद लूंगा। तो ये हो गया फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। यानी मैंने अभी आपको पैसे नहीं दिए, एक रिटर्न पीस ऑफ पेपर में मैंने आपके साथ मांडवली कर ली है और इस रिटर्न पीस ऑफ पेपर को हम दोनों लोग एग्जीक्यूट करेंगे छह महीने बाद। छह महीने बाद मैं आपको इस पैसे पे पेमेंट करूंगा और आप उस पैसे पे मुझे मक्का दोगे। ये होता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। ओके, अंडरलाइंग चीज की वैल्यू के हिसाब से फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स की वैल्यू भी बदलती है और Chicago board of trade exchange पे आप देख सकते हैं कि वीट, कॉर्न और सोयाबीन के दाम बढ़े हुए हैं। उसी तरीके से जो रॉ शुगर के फ्यूचर्स थे वो फ्यूचर्स मतलब फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट इंटरकॉन्टिनेंटल एक्सचेंज पे ये 13.5 सेंट्स पर पाउंड, ये पर पाउंड केजी वाला मतलब वजन वाला पाउंड है, याद रखिएगा, ये पाउंड डॉलर वाला नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। तो तेरह पांच point thirteen point five nine cents देने पड़ रहे थे एक पाउंड वजन के लिए लास्ट ईयर। अब कितने पे पहुंच गया ये? 15.6 सेंट्स। तो भैया एक पाउंड वजन के रॉ शुगर के लिए पिछले साल फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में 13.59 सेंट देने थे, अभी 15.6 सेंट्स देने। उसी तरीके से कुआलालंपुर के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज पे क्रूड पाम ऑयल के लिए लास्ट ईयर 3042 रिंगित देने थे पर टन, इस साल 3817 रिंगित देने। तो कुल मिला के यहाँ पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स के दाम तेजी से बढ़ रहे हैं। फिर भाई कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि एग्जाम्पल है राइस, जो आपका थाई वाइट ग्रेन होता है पांच परसेंट ब्रोकन कंटेंट के साथ, और एक है आपका कॉटन, जिसको आप बोल सकते हो benchmark Cotlook A index of Far East landed rates. तो इनकी अगर बात की जाए तो एक साल पहले जो थाई वाइट ग्रेन वाला जो राइस था वो 418 डॉलर प्रति टन पे मिल रहा था, इस साल वो 512 डॉलर प्रति टन पे मिल रहा है। और ये जो कॉटन था ये पिछले साल 78.75 सेंट्स पर पाउंड का मिल रहा था, पर पाउंड मतलब वजन, तो मतलब एक पाउंड वजन 78.75 सेंट्स का मिल रहा था लास्ट ईयर, और इस साल मिल रहा है 86.55 सेंट्स। तो इन सब चीजों से पता क्या चल रहा है कि फूड प्रोडक्ट्स के दाम बढ़े। स्किम मिल्क पाउडर ग्लोरी, ये जो ग्लोबल डेयरी ट्रेड है, इस पे जो स्किम मिल्क पाउडर है वो लास्ट ईयर मतलब लगभग कह लीजिए अभी से आठ महीने पहले 2373 डॉलर्स का मिल रहा था और इस समय पे 3044 डॉलर पर टन का मिल रहा है। तो मतलब 23, 2400 डॉलर्स पर टन से 3044 डॉलर्स पर टन पे आ गया। तो ये सब आप कह सकते हैं कि बहुत सीरियस इंक्रीज है प्राइसेस में, ये छोटे मोटे इंक्रीजेस नहीं है। तो सिर्फ इंडिया में ही एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के दाम नहीं बढ़ रहे हैं, पूरी दुनिया में सप्लाई चेन टूटने की वजह से एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ रहे हैं। कोरोना के पैंडेमिक सप्लाई चेन ही एक अकेली वजह नहीं, बहुत सी वजह है। और ये सब चीजें हमको पता कैसे चली हैं? अभी recently food and agriculture organisation का जो फूड प्राइस इंडेक्स आया है उससे भी बहुत सारी चीजें पता चली हैं। तो दिसंबर का जो इंडेक्स था वो एक सौ सात पॉइंट पांच, एक सौ सेवन, one hundred seven point five point था, एक सौ सात पॉइंट पांच। नवंबर का था 105.2। भाई जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का फूड प्राइस इंडेक्स है वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है? तो एक बास्केट लीजिए, उस बास्केट में थोड़ा ऑयल सीड्स डाल दीजिए, थोड़ा गेहूं चावल, थोड़ा मीट, थोड़ा डेयरी प्रोडक्ट, थोड़ा शुगर, तो इस तरीके की डेली मर्रा की चीजें डाल दीजिए और उनके दामों को महीने दर महीने कंपेयर करिए एक स्टैंडर्ड रेफरेंस रख के, जो कि नॉर्मल केसेस में 100 होता है। तो एक समय पे जब इन चीजों के दाम 100 रुपए थे, दिसंबर 2020 में 107.5 रुपए पहुंच गए हैं, नवंबर 2020 में 105.2 रुपए थे। तो इस तरीके से आप फूड प्राइस को कंपेयर कर सकते हो और उससे रिलेटेड उसमें होने वाले इन्फ्लेशन को कंपेयर कर सकते हो। तो ज्यादातर चीजों के दाम बढ़े हैं सात लगातार महीनों में पिछले सालों में। तो जब से आप कह लीजिए कि कोरोना का लॉकडाउन लगा है उसके बाद से लगातार चीजों के दाम बढ़ रहे हैं, ठीक है ना भाई। एक शुगर को छोड़ दिया जाए तो बाकी जितनी भी कैटेगरी है प्रोडक्ट्स की सबके दाम बढ़े हैं। 2020 को ओवरऑल अगर आप एवरेज दो तो फूड प्राइस इंडेक्स निकल के आता है 97.9 पॉइंट्स, जो कि पिछले साल से 3.1% महंगा है। सबसे ज्यादा जो फूड प्राइस इंडेक्स पहुंचा है ना, सबसे ज्यादा इन्फ्लेशन जो आया है ना फूड प्राइस इंडेक्स में, वो लास्ट टाइम 2011 में आया था। ये एक बेसिक आइडिया दिया गया है। देखिए सितंबर 2019 में एफएओ का फूड प्राइस इंडेक्स था 93.5 पे, जनवरी 2020 में 102.5 पे पहुंचा, मई 2020 में बहुत कम हो गया था 91, लेकिन दिसंबर 2020 में फिर से 107.5 पे आ गया। जनवरी की डाटा जनवरी के बाद आएंगे। अब देखते हैं कि इंटरनेशनल एग्रीकल्चर कमोडिटी के दाम ऊपर गए क्यों हैं। पहली बात तो भाई बहुत सारे आप कह सकते हैं कि इकोनॉमीज अनलॉक हो गई हैं मई के बाद, तो डिमांड नॉर्मलाइज हो रही है, डिमांड नॉर्मलाइज हो रही है तो भाई सबको चीजें चाहिए, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट सबको चाहिए, लेकिन डिमांड नॉर्मलाइज हो रही है, जो सप्लाई चेन है वो काफी टूट गई है। कोविड के लॉकडाउन के बाद सप्लाई चेन को फिर से रिस्टोर करने में समय लग रहा है। तो एक तो सप्लाई चेन टूटी है तो डिमांड तो एकदम से बढ़ी, लेकिन सप्लाई चेन को रिस्टोर करने में समय लगता है। इसीलिए सप्लाई चेन में जो अलग-अलग प्लेयर्स हैं वो प्राइसेस को मैनिपुलेट करके अपना प्रॉफिट कमा रहे हैं, जिसके चलते चीजें फाइनली महंगी हो रही हैं। फिर भी कुछ कंट्रीज हैं, थाईलैंड, ब्राजील, अर्जेंटीना, यूक्रेन, यहाँ पे ड्राई वेदर है, ड्राई वेदर के चलते यहाँ पे जो पैदावार है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की वो कम हो रही है। शिपिंग कंटेनर्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए कम है, तो भाई ये भी सप्लाई साइड इंबैलेंसेस में आता है कि भाई शिपिंग कंटेनर्स ही नहीं है जो कि एग्रीकल्चर फूड प्रोडक्ट्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएंगे, वेटिंग में मिल रहे हैं, जिसके चलते भाई फूड प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ रहे हैं।
फिर भाई सेकंड पॉइंट ये है कि चाइना बहुत ज्यादा स्टॉक पाइलिंग कर रहा है फूड प्रोडक्ट्स की। चाइना ने अपने यहाँ पे फूड प्रोडक्ट्स के इंपोर्ट को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। चाइना बल्क में corn, wheat, soybean, barley, sugar, milk powder दुनिया भर से इंपोर्ट कर रहा है। इंडिया से रिसेंटली चाइना ने हजारों टन्स ऑफ राइस इंपोर्ट किया है। क्यों? क्योंकि चाइना स्ट्रेटेजिक फूड रिजर्व्स बना रहा है। जब ये कोरोना के पेंडेमिक के बाद का लॉकडाउन लगा, चाइना में थोड़ी सी टेंशन इस बात की आ गई कि हो सकता है चाइना की जो फूड सिक्योरिटी है वो थोड़ी अफेक्ट हो जाए। चाइना में इतना पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जैसा स्टॉक पाइल नहीं जो हमने इंडिया में मेंटेन कर रखा है। तो कहीं ना कहीं चाइना को लग रहा है कि सप्लाई चेन टूटने के बाद उनकी फूड सिक्योरिटी पे प्रॉब्लम ना आ जाए, इसलिए उन्होंने बहुत ही मेजर स्केल पे फूड क्रॉप्स को इंपोर्ट किया है और अपने यहाँ पे स्टोर करके रख लिया है। तीसरा रीजन Food Inflation का यह है दोस्तों कि पूरी दुनिया भर में जो इंटरेस्ट रेट है ना वो नीचे चले गए। क्यों नीचे चले गए? क्योंकि सरकारों ने इंटरेस्ट रेट नीचे कर दिए, जो कि हमारे यहाँ पे बेंचमार्क रेपो रेट बोला जाता है। उसके चलते बहुत सारी लिक्विडिटी मार्केट में इन्फ्यूज की गई है, बहुत सारा पैसा मार्केट में पहुंच गया है। और जब बहुत सारा पैसा लोगों के हाथ में पहुंच गया है तो उस पैसे को लोग अलग-अलग जगहों पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, इक्विटी स्टॉक मार्केट्स में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और एग्रीकल्चर कमोडिटीज के फ्यूचर्स में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। और जब एग्रीकल्चर कमोडिटीज के फ्यूचर में आप पैसा इन्वेस्ट करोगे तो फ्लक्चुएशन, मैनिपुलेशन, ये सब चीजें होंगी। क्योंकि मार्केट जितना सेंटिमेंट पे चलता है वो एक अलग बात है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप वीट के बेसिस पे कोई फ्यूचर की बात करो तो जो वीट के फ्यूचर्स होंगे ना वो सेंटिमेंट पे ज्यादा चलेंगे, इस बात पे कम चलेंगे कि वीट का दाम क्या चल रहा है, वीट की सप्लाई क्या चल रही है मार्केट में। अगर आपने हर्षद मेहता वाला जो स्कैम का जो सीरियल आया अगर आपने रिसेंटली देखा हो तो उसमें क्या दिखाया गया है कि एक्चुअली में किसी एक कंपनी की कितनी वैल्यू है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है स्टॉक के दाम पे। स्टॉक का दाम किस बात पे डिपेंड कर रहा है कि मार्केट में उस पर्टिकुलर कंपनी को लेके क्या सेंटिमेंट है। वो कंपनी कंगाल हो कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर मार्केट सेंटिमेंट उस कंपनी के फेवर में है तो कंपनी का स्टॉक बढ़ता चला जाएगा। तो जब लोगों के हाथ में जब ज्यादा पैसा आ जाता है, लोग इधर उधर इन्वेस्ट करने लगते हैं। इधर उधर इन्वेस्ट करने के चक्कर में ओवरऑल डिमांड और सप्लाई बदलती है, चाहे वो स्टॉक मार्केट की हो, इक्विटी मार्केट की हो, मनी मार्केट की हो, जिससे वॉलेटिलिटी बढ़ती है और इन्फ्लेशन बढ़ता है। फिर भाई इंडिया में जो हाउस होल्ड इन्फ्लेशन होता है उसकी भी कुछ वजह है, खासकर फूड और फ्यूल प्राइसेस। देखिए फ्यूल प्राइसेस का Food Inflation पे एक मेजर रोल है। अगर आप पेट्रोल और दिल्ली के पेट्रोल और डीजल के दाम देखिए दिल्ली में लास्ट साल, लास्ट साल से कंपेयर करें तो लास्ट साल पेट्रोल के दाम दिल्ली में थे 68.79, सॉरी पेट्रोल के दाम दिल्ली में थे 75.74 और डीजल के थे 68.79। ओके, तो भाई पेट्रोल के दाम 75.74 से बढ़ के 84.20 पे आ चुके हैं और डीजल के दाम 68.79 से बढ़ के 74.38 पे आ चुके हैं। तो भैया यहाँ पे फ्यूल के दाम बढ़े हैं। जब फ्यूल के दाम बढ़े हैं तो इस फ्यूल को जला के जब आप ट्रकों के थ्रू खाना पहुंचाओगे गांव से मार्केट में, तो भाई उस फूड ग्रेन के दाम भी बढ़ जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली Food Inflation आ जाएगा।
तो भाई फ्यूल को लॉजिस्टिक्स में और इंफ्रास्ट्रक्चर में इस्तेमाल किया जाता है। लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर में हमारा फ्यूल इस्तेमाल होता है। फ्यूल के दाम बढ़ेंगे तो खाने के भी दाम बढ़ेंगे बढ़ेंगे। नवंबर 2020 में जो annual consumer food price inflation था वो 9.43 परसेंट था। ठीक है भाई, तो ओवरऑल ये तीन रीजंस मैंने आपको बताए हैं और इन तीन रीजंस में बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे रीजंस हैं जो आपको बता रहे हैं कि इंटरनेशनल एग्री कमोडिटी के दाम क्यों बढ़ रहे हैं। अब इनको रोकने के लिए आप क्या कर सकते हो, तो भाई टेक टेक सीरियसली, टेक्नोलॉजी को सीरियसली लीजिए, इंफॉर्मेशन सप्लाई चेन को इंप्रूव करिए, कंपटीशन लेके आइए, वॉलेटिलिटी को थोड़ा कम करिए। क्या सब चीजें बताई जा रही है इसमें एक एक करके देखते हैं जल्दी जल्दी। वैसे तो मैं इनको बता चुका हूं, थोड़ा जल्दी बताऊंगा। टेक्नोलॉजी की मदद से आपको क्रॉप यील्ड सुधारनी है, मैकेनाइजेशन करना है, क्लाइमेट चेंज पे ध्यान देना है, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी करनी है। क्या मतलब है इसका? मतलब ये है दोस्तों कि भाई अगर आपको क्रॉप यील्ड सुधारनी है तो भाई टेक्नोलॉजी की मदद से आपको ये पता करना पड़ेगा कि किसी एक जगह की जो जमीन है वो कितनी खराब हो गई, मिट्टी कितनी खराब हो गई, उसमें कितना फर्टिलाइजर डालें, कौन-कौन से पौधे उसमें लगाएं कि वो जो पर्टिकुलर सॉइल है वो रिक्यूपरेट हो जाए, साइंटिफिक तरीके से फार्मिंग हो। फिर मैकेनाइजेशन, तो ज्यादा ट्रैक्टर, ज्यादा एडवांस वे ऑफ एग्रीकल्चर जिससे मैनुअल इनपुट कम लगे, आउटपुट ज्यादा हो। क्लाइमेट चेंज पे ध्यान देना है, तो भैया ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो temperature resistant high yielding varieties को डेवलप करना, तो ये सब टेक्नोलॉजी है और इस टेक्नोलॉजी से आप कॉस्टली इनपुट्स को अवॉइड कर सकते हो, लेबर और केमिकल में जो कॉस्ट लगती है उसको रैशनलाइज कर सकते हो, फूड सप्लाई को बढ़ा सकते हो, नाना प्रकार की चीजें कर सकते हो। उसमें इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर का एक मेजर रोल है। इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर, कृषि विज्ञान केंद्र, इन सब चीजों में लगातार इन्वॉल्व है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि गवर्नमेंट की हेल्थ केवल seven percent of farm household तक पहुंच पा रही है। 120 मिलियन हेक्टेयर यानी 12 करोड़ जो हेक्टेयर्स हैं वो सॉइल, 12 करोड़ हेक्टेयर्स ऑफ जो लैंड है वो सॉइल, वाटर और विंड इरोजन से सफर कर रहा है, केमिकल और फिजिकल डिग्रेडेशन सफर कर रहा है। इन सबको बहुत अर्जेंट बेसिस पे अरेस्ट करने की जरूरत है। फिर भाई information supply chain, crop production में, ट्रेड में, प्राइसेस में इंफॉर्मेशन का होना बहुत जरूरी है। तो क्रॉप प्रोडक्शन में पानी कब बरसने वाला है, कितनी जल्दी बरसने वाला है, कितनी जल्दी देर में बरसने वाला है, इस चीज की अगर एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन सरकारी एजेंसीज फार्मर को दे देती हैं तो क्रॉप लॉसेस कम होते हैं। फिर ट्रेड और प्राइसेस, देखिए ट्रेड और प्राइसेस में स्पेकुलेशन बहुत होता है। तो सरकार अगर कोई ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बना दे जिसमें यह पता चल जाए कि भाई सप्लाई चेन में यहां पे इतना, देखिए प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि हमारे यहाँ पे कोई सेंट्रलाइज्ड पोर्टल है नहीं। किसी एक जगह पे मान लीजिए बहुत सारे किसान हैं, बट उनसे सामान खरीदने वाला केवल एक ही मिडिल मैन है जो कि एपीएमसी मंडी में सामान बेचेगा। वो मिडिल मैन अगर जानता है कि कोई दूसरा मिडिल मैन नहीं है खरीदने वाला, तो वो जबरदस्ती सामान को कम दाम पे खरीदेगा, क्योंकि उसको पता है कि फार्मर्स की मजबूरी है, उनको जल्दी अपने सामान को बेचना है, उनको पैसों की जरूरत है। तो इसके चलते सप्लाई साइड में आप कह सकते हो कि कुछ एरर्स आते हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस आते हैं जिसकी वजह से चीजों के दाम बढ़ जाते हैं। अगर कोई एक ऐसी सप्लाई चेन बनाई जाए जिसमें इंफॉर्मेशन को एसिमुलेट कर दिया जाए, यानी कि एक फार्मर ने एक्चुअली में कितना धान पैदा किया और उसके पास कितना धान बेचने के लिए है, अगर ये सेंट्रलाइज्ड पोर्टल में सबको पता चल रहा है, सारे प्लेयर्स को पता चल रहा है, तो कोई भी मिडिल मैन उनको एक्सप्लॉइट नहीं कर पाएगा, उनको अपने दाम के ज्यादा अच्छे प्राइस मिलेंगे। तो अगर इंफॉर्मेशन एडवांस में अवेलेबल है, एक फार्मर प्रोवाइड कर पा रहा है कि मैं इतना धान पैदा करने वाला हूं, उतना धान मेरे पास अवेलेबल है, एक जो उस धान को जिसको जरूरत है उसको पता चल जाता है एडवांस में कि हाँ भाई इतना धान इससे यहाँ पे मिल सकता है, तो कुछ एडवांस में डील हो सकती है और इन डील के चलते जो फार्मर्स की इनकम है पर हेक्टेयर वो 12% से बढ़ सकती है। ठीक है भाई। फिर गवर्नमेंट को रेंट सीकिंग खत्म करनी है। फूड सप्लाई चेन में कुछ प्लेयर्स डोमिनेट करें ये सही नहीं है। आपको एफिशिएंट मार्केट्स बनाने और एफिशिएंट मार्केट्स के लिए कंपटीशन होना जरूरी है। तो जो छोटे-छोटे प्लेयर्स होते हैं ना इन फूड मार्केट्स में, वो एलिमिनेट नहीं होने चाहिए और ये गवर्नमेंट को इंश्योर करना है। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट इस बात को इंश्योर नहीं कर पा रही है। पावरफुल कार्टल्स चीजों को मैनिपुलेट करते हैं। ये जो पावरफुल कार्टल्स चीजों को मैनिपुलेट कैसे करते हैं, तो भाई सप्लाई पाइपलाइन होता ये है दोस्तों कि मान लीजिए जब दाम गिरे क्रॉप के, फॉर एग्जांपल क्रॉप के दाम गिरे, ठीक है भाई, अभी क्रॉप के दाम गिरे तो फार्मर को तो उस चीज के कम ही दाम मिले, फार्मर यहाँ पे उसको उस चीज से कम दाम मिले, लेकिन जो मिडिल मैन था ना उसने फाइनल कंज्यूमर को ओरिजिनल दाम पे बेचा। तो ओवरऑल अगर Food Inflation घटा है, मान लीजिए प्याज के जो दाम है वो पहले पचास रुपए प्रति किलो थे, वो तीस रुपए प्रति किलो हो गए, लेकिन फाइनल कंज्यूमर को वो अभी भी पचास रुपए प्रति किलो पे मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो मिडिल मैन है वो इस पूरी सिचुएशन का फायदा उठा रहा है। ये जो मिडिल मैन है वो क्या कर रहा है कि जिससे सामान खरीद रहा है उसको तो कम पैसा दे रहा है, ठीक है ना, लेकिन फाइनल कस्टमर से उतना ही पैसा ले रहा है। कहीं अगर ऐसा हो जाए कि चीजों के दाम ओरिजिनल प्राइस में मार्केट में बढ़ गए, तो मान लीजिए कि भाई पैदावार प्याज की सिर्फ एक हजार टन हुई है, डिमांड दो हजार टन की है, तो ऐसे केसेस में प्याज की सप्लाई कम हो गई तो प्याज महंगे हो जाएंगे। तो ये जो मिडिल मैन है इनको ही प्याज महंगे मिलेंगे। जब मिडिल मैन को प्याज महंगे मिलते हैं ना, उतना ही दाम ये मिडिल मैन बढ़ा देते हैं, क्योंकि इनको अपने प्रॉफिट मेंटेन करने हैं। तो जब ओरिजिनली चीजों के दाम बढ़ते हैं तब ये मिडिल मैन दाम बढ़ा देते हैं, लेकिन जब ओरिजिनली चीजों के दाम घटते हैं तब ये मिडिल मैन दाम नहीं घटाते हैं अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए। इस तरीके की एक्टिविटी कम होनी चाहिए, समझ गए? इस तरीके की एक्टिविटी को गवर्नमेंट को डिस्करेज करना है, गवर्नमेंट डिस्करेज नहीं कर पा रही है, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है भाई। उसके बाद essential commodities act, essential commodities act में वेयर हाउसेज में होर्डिंग अलाउड नहीं है। अब प्रॉब्लम यहां पे यह है दोस्तों कि देखिए आपको करना क्या है? आपको करना यह है कि आपको एक ऐसा सेंट्रलाइज्ड पोर्टल बनाना है, उस पोर्टल में कौन से वेयर हाउस में कौन सा अनाज कितनी क्वांटिटी में पड़ा हुआ है, ये रियल टाइम में अपडेट होता रहे। जब ये चीजें रियल टाइम में अपडेट होती रहती है ना, तो सरकार को और लोगों को भी पता चलता रहता है कि किस जगह पे कितनी स्टॉक पाइलिंग हो रही है। मान लीजिए कोई एक इलाका है, ठीक है ना, मान लीजिए लखनऊ का हजरतगंज इलाका है। अभी उस हजरतगंज इलाके में जितने भी आलू के व्यापारी हैं उनके पास मान लीजिए आलू आया, और कुछ ही अगर आलू के व्यापारी हैं, छह सात ही आलू के व्यापारी हैं हजरतगंज जैसे बड़े इलाके के, तो ये जो छह सात आलू के व्यापारी हैं इनके हाथ में बहुत सारी चीजें होती हैं। ये चाहें तो आलू को थोड़े थोड़े समय पे मार्केट में इंट्रोड्यूस करते रहें, ये चाहें तो आलू को होल्ड करके अपने पास रख लें बहुत सारा आलू और एकदम से मार्केट में आलू की कमी कर दें और फिर एकदम से आलू को मार्केट में इंट्रोड्यूस कर दें, तो जो दाम बढ़ गए होंगे उस बढ़े हुए दाम पे बेच के लोग प्रॉफिट कमा लेंगे। इस तरीके की चीजें नहीं होनी चाहिए। जिसके पास भी वेयर हाउसेस हैं किसी भी फूड प्रोडक्ट को स्टोर करने के, वो रियल टाइम में ये अपडेट करे कि उसके वेयर हाउस में कितना अनाज पड़ा हुआ है, कितनी सब्जी क्या पड़ा हुआ है। तो जब हमें पहले ही एडवांस इंफॉर्मेशन होगी कि इस जगह पे इतना क्वांटिटी है, तो भाई वहां पे होर्डिंग का डर नहीं होगा, वहां पे अनवांटेड इन्फ्लेशन का डर नहीं होगा, वहां पे ये जो मिडिल मैन फायदा उठाते हैं, करप्ट प्रैक्टिसेस करते हैं, वो चीजें नहीं होंगी। बट इस तरीके का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाना काफी मुश्किल है। तो कुल मिला के यहां पे बोला क्या जा रहा है, पैंडेमिक और लॉकडाउन के बाद जिस हद तक बताई जा रही थी प्रॉब्लम इन्फ्लेशन की, फूड इन्फ्लेशन की, उतनी है नहीं। कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम सप्लाई चेन में प्रॉब्लम्स की वजह से आई है और कहीं ना कहीं ये जो बीच के मिडिल मैन है वो प्रॉब्लम्स को क्रिएट करते हैं। तो यहां पे सॉल्यूशन क्या है इस चीज का? सॉल्यूशन यही है कि सरकार को प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व होना है। फार्म बिल्स के थ्रू सरकार इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रही है। फार्म बिल्स में कुछ अच्छी चीजें हैं और कुछ गलत चीजें भी हैं। फार्म बिल्स एक्चुअली में ऑन ग्राउंड कैसे काम करेंगे ये उनके इंप्लीमेंटेशन के बाद ही पता चलेगा, बट इंप्लीमेंटेशन अभी उनका फिलहाल के लिए सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है, कमेटी बना दी है, और कमेटी सिस्टम तो हमारे देश में कैसे काम करता है ये आपको पता ही है। तो फूड इन्फ्लेशन के बारे में आई होप आपको काफी कुछ यहाँ पे सीखने को मिला होगा। थोड़ी लंबी वीडियो हो गई है बट ठीक है, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग थी तो मैंने आपको बता दी। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। Good bye.